फ्रेंड्स, मैं हूं अन्नपूर्णा और आपका स्वागत है मेरे किचन में। आज मैं बनाने वाली हूँ भिंडी दो प्याजा Restaurant Style में, पर बहुत ही कम मसालों के साथ। तो आइए देखते हैं इसके लिए हमें किन किन चीज़ों की आवश्यकता है। यहाँ पे मैंने लिया भिंडी 200 ग्राम, प्याज है बड़े क्यूब में कटे हुए दो, एक टमाटर बारीक चॉप किया, आधा कटोरी फ्रेश क्रीम, एक हरी मिर्च है, धनिया पत्ती है, नमक, धनिया पाउडर, गरम मसाला, अदरक लहसुन का पेस्ट है, कस्तूरी मेथी, मिर्च पाउडर और हल्दी, तेल। सबसे पहले मैंने भिंडी को थोड़े बड़े क्यूब में काट कर काट लिया था धो के। अब मैंने एक पैन रखी, उसमें सिर्फ अभी एक स्पून ऑयल डाला है। एक स्पून ऑयल डाल के अब मैं इसमें भिंडियों को डाल के हल्का शैलो फ्राई करूँगी, ताकि भिंडी में जो चिपचिपाहट रहती है वो ना रहे। अगर हम लोग शैलो फ्राई नहीं करेंगे तो थोड़ा सा चिपचिपाहट रहेगा। अब मैंने इनको हल्का भून लिया है। भून के मैं अब इसको निकाल ले रही हूँ। निकाल के अब सेम पैन में मैं थोड़ा सा और तेल डालूँगी। थोड़ा सा और तेल डाल के मैं आगे का प्रोसीजर करूँगी। मैंने अराउंड टू स्पून तेल और डाला है। डाल के अब मैंने इसमें डाला है प्याज। ये दो प्याज है क्यूब में कटे हुए। ये भिंडी दो प्याजा है, इसलिए इसमें प्याज थोड़ा सा ज़्यादा लगेगा और थोड़े बड़े साइज़ में कटा हुआ। इसमें मैं एक ग्रीन चिली डाल रही हूँ। मैं इसमें मिर्च पाउडर डालूंगी, इसलिए मैं मिर्च, हरी मिर्च थोड़ा सा कम डाल रही हूँ। उसके बाद मैंने इसमें डाला है टमाटर। टमाटर डाल के मैं इसको अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। भिंडी दो प्याजा सब लोग थोड़े अलग अलग तरीके से बनाते हैं, कोई कम स्पाइस डालता है, कोई ज़्यादा डालता है। अब मैंने डाला अदरक लहसुन का पेस्ट। यहाँ पे मैंने कोशिश किया है कि कम मसालों में मैं टेस्टी सब्ज़ी बनाऊँ। अब मैं अदरक लहसुन का पेस्ट डाल के अच्छे से मिक्स की। उसके बाद मैंने डाला हाफ स्पून हल्दी, हाफ स्पून मिर्च पाउडर। मिर्च पाउडर आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालना। फिर उसके बाद मैंने डाला धनिया पाउडर। डाल के मैं इनको अच्छे से मिक्स कर रही हूँ ताकि मिर्च और प्याज मसाले अच्छे से मिक्स हो जाए। अब मैं इसमें डाल रही हूँ फ्रेश क्रीम, आधी कटोरी फ्रेश क्रीम। ये दूध के ऊपर से जो हमारी क्रीम निकलती है, घर की क्रीम है। अब मैं इसको अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। यहाँ पे आप चाहो तो दही भी ऐड कर सकते हो। अब मैंने डाला भिंडी, जिनको हमने भून के रखा था। भिंडी डाल के अब मैं इसको अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। मिक्स करके अब मैं इसको ढक के थोड़ी देर के लिए पकने रख दूँगी ताकि वो धीमी आंच पे पक जाए। गैस का फ्लेम मेरा स्लो था। अब मैंने नमक डाला अकॉर्डिंग टू टेस्ट डाल के मैं इसको अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। ऑलमोस्ट सब्ज़ी बन गई है। अब मैं इसको अच्छे से नमक डाल के थोड़ी देर और ढक के पकाऊंगी, दो तीन मिनट तक के धीमी आंच पे। दो तीन मिनट हो गया, हमारी सब्ज़ी बन के रेडी है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ा सा गरम मसाला डाल के अब हाफ स्पून कसूरी मेथी को मैं क्रश करके डाल रही हूँ। डाल के मैं इसको अच्छे से मिक्स करूँगी। बस हमारा भिंडी दो प्याजा बन के रेडी है। इसे आप रोटी, सब्जी, नान, चावल किसी के भी साथ खाओ, बहुत टेस्टी लगेगा। अब मैंने धनिया पत्ती डाल के गैस का फ्लेम ऑफ कर दिया। अब मैं इसे कर रही हूँ सर्व। अभी ये सब्जी को बनाइए और बताइए। अगर अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। साथ में बेल आइकन क्लिक करें ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Thank you.